हेलो गाईज, वालकम तू माई चैनल, दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत इंटेस्टिंग चीज लेकाई हूँ आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ किस तरीके से मोबाइल की पुराने डब्रे से मोबाइल चार्जर होल्डर बनाएंगे वह भी बहुत ही आसान है बनाना और बहुत ही यूस्पूल है कैसे बनाना है चलिए तो वीडियो सुरू करते हैं सबसे पहले आपको एक मोबाइल का डबा ले लेना है जो पुराना आपके पास हो गई यह वाला हिस्सा आप इसे हटा दीजिए इसकी कोई जगवत नहीं है उसके बाद आपको इसके जो भी पार्ट है इसे आप कट कर दीजिए कट करने के बाद आपको मार्कर से इस तरीके से पूरे पर मार्क कर लीजिए थोड़ा सा इस स्टेश छोड़ देए और इसे कैठी की साहिता से आप इसे कट कर दीजिए कट करना बहुत आसान है अब यह इतका लूप कि इस तरीके से नजर आएगा आप देख सकते हो इसके ब इसके बाद आपको कोई पेपर ले लिए तो भी आपको कणर पसद नो और इसके साइज को लेकर आप आप पहन के लिएक आप साइज का आप ले लिए इसके बाद आप को इसे कैळी से कट कर देना है यह 5 कट निकाल ली है आप देखी है। और है यह नीचे के साइड आपको लगा देना है। यह पांस तरगी कट निकाल लिए हैं उसके बाद आप गुलू गन के साइटा से इस अच्छे से चिपका दो इसके बाद आपको यहां पर पीछे के साहिए आपको एक मारकर से आप पन से किसी चीज से यह मारकर दी जिए उसके बार इस lleva कार्टने के बाद इसलिए आपow मैं इसे सजाने के लिए ये हार्ट सेप का जो गैजित है इसका प्रियो कर रही हूँ ताकि थोड़ा मैं इसे सजा सको और लुक अच्छा आए गैज आप इसे अपने तरीके से भी सजा सकते हों मैं यहां पर हार्ट सेप देगे सजा रही हूँ आप इसे किसी भी तरीके से डेकुरेट कर सकते हो जैसा आपका दिल करें गैज अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कर देना कमेंट कर देना सेयर कर देना सुस्क्राइब जूर कर लेना मेरे चैनल को और ऐसे ही सपोर्ट करते रही है मैं आपके लिए अच्छी वीडियो लाती रहूंगी मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तकि लि बाई लव यू और तकिर बाई